नमस्कार दसूत्रधार देख रहें आप और मैं हूँ स्मिती ज्ञा दसूत्रधार के सहित्तिक कहानियों के स्रिंखला में आज से शुरू कर रहे हैं बहुं प्रतिक्षित उपन्यास गोदान गोदान उपन्यास अपलोड करने की मांग महिनों से हो रही थी जिसे अब पूरा किया जा रहा है गोदान उपन्यास को हम आपकी और अपनी सूविधा के लिए 36 अलग-अलग भागों में प्रस्तूत करने वाले हैं अब बात कहानी की गोदान गाउं में रहने वाले उस परिवार की कहानी है जो कठीनाईयों का सामना करते हुए हिम्मत नहीं हारता इसमें गाउं की ओविवस्था, किसानों की तडब, क्रामीन समाज की विसंगतिया, अंदविश्वास, उत्पीडन और पीडा की सच्ची तस्वीर प्रस्तूत की गई है तो चलिए सुनना शुरू करते हैं गोदान होरी राम ने दोनों बैलों को सानी पानी देकर अपनी इस्त्री धनिया से कहा गोबर को उख गोडने भेज देना, मैं ना जाने कब लोटू, ज़रा मेरी लाठी दे दे धनिया के दोनों हाथ गोबर से भरे थे, उपले पात कराई थी, बोली होरी ने अपने जुरियों से भरे हुए माथे को सिकोड कर कहा तुझे रास पानी की पड़ी है, मुझे यह चिंता है कि अवेर हो गई तो मालिक से भेट ना होगी असनान पुजा करने लगेंगे तो घंटों बैठे बीच जाएगा इसी से तो कहती हूँ कुछ जलपान कर लो, और आज ना जाओगे तो कौन हरज होगा, अभी तो परसो गए थे तु जो बात नहीं समझती, उसमें टांग क्यों अड़ाती है भाई, मेरी लाठी दे दे और अपना काम देख या इसी मिलते जुलते रहने का परसाद है कि अब तक जान बची हुई है, नहीं कहीं पता न लगता कि किधर गए, गाउं में इतने आदमी तो हैं, किस पर बेदखली नहीं आई, किस पर कुड़की नहीं आई, जब दूसरे के पाउं तले अपनी गर्दन दबी हुई है, तो उन पाउं को सहलाने में ही कुशल है, धनिया इतनी वेभार कुशल ना थी, उसका विचार था कि हमने जमिंदार के खेट जोते हैं, तो वह अपना लगान ही तो लेगा, उसकी खुशामत क्यों करें, उसके तलवें क्यों सहलाएं, यदपी अपने विबाहित जीवन के इन बीस बरसों में उसे अच्छी तरह अनुभव हो गया था कि चाहे कितनी ही कतर ब्योत करो, कितना ही पेटतन काटो, चाहे एक एक कौड़ी को दात से पकड़ो, मगर लगान का बेवाक होना मुश्किल है, फिर भी वह हार ना मानती थी, और इस विशय पर इस्तरी उपा, बारह और आठ साल की, तीन लड़के बचपन ही में मर गए, उसका मन आज भी कहता था, अगर उनकी दवा दवाई होती, तो वे बच जाते, पर वह एक धेले की दवा भी न मंगवा सकी थी, उसकी ही उम्र अभी क्या थी, 36 वही साल तो था, पर सारे बाल पक गए थे चहरे पर जुरियां पड़ गई थी, सारी देह ढल गई थी, वह सुंदर गेहुआ रंग संवला गया था, और आखों से भी कम सूझने लगा था, पेट की चिंता ही के कारण तो, कभी तो जीवन का सुख न मिला, इस चिरस्थाई जिर्णा वस्था ने उसके आत्म सम्मान क उदासिंता का रूप दे दिया था, जिस ग्रिहस्थी में पेट की रोटियां भी न मिले, उसके लिए इतनी खुशा मत क्यों, इस परिस्थिती से उसका मन बराबर विद्रोह किया रहता था, और दो चार घुड़कियां खा लेने पर ही उसे अथार्थ का ग्यान होता था, उसने परास्थ होकर होरी की लाठी, मिर्जाई, जूते, पगड़ी और तमाखु का बटुआ लाकर सामने पटक दिये, होरी ने उसकी और आखे तरेर कर कहा, क्या ससुराल जाना है जब पांचो पोसाक लाई है, ससुराल में भी तो कोई जवान साली सलहज नहीं बैठी है, जिसे जाकर दिखाऊं, होरी के गहरे सावले पिछके हुए चेहरे पर मुस्कुराहट की मिर्दुल जलक पड़ी, धनिया ने ला जाते हुए कहा, ऐसे ही तो बड़े सजीले जवान हो कि साली सलहजे तुमें देख कर रिच जाएंगी, होरी ने फटी हुई मिर्जाई को ब जैसे मरत साठे पर पाठे नहीं होते, दूद घी अंजन लगाने तक को तो मिलता नहीं, पाठे होंगे, तुमारी दशा देख देख कर तो मैं और भी सूखी जाती हुँ, कि भगवान या बुढ़ापा कैसे कटेगा, कि इसके द्वार पर भीक मांगेंगे? होरी की वक्षणिक मिर्दुता या थार्थ की इस आच में जैसे जुलस गई, लकड़ी संभालता हुआ बोला, साठे तक पहुँचने की नौबत ना आने पाएगी धनिया, इसके पहले ही चल देंगे, धनिया ने तिरसकार किया, अच्छा रहने दो, मत असुब मूँ से न हनिया के चोट खाए हुए हिरदय में आतंक में कमपन सा डाल दिया था, वह जैसे अपने नारित्व के संपूर्ण तप और व्रत से अपने पती को अभैदान दे रही थी, उसके अंतह करण से जैसे आशिरवादों का व्योह सा निकल कर होरी को अपने अंदर छिपाए लेत था, विपन्यता के इस अथा सागर में सोहाग ही वह तिन्ड था, जिसे पकड़े हुए वह सागर को पार कर रही थी, इन असंगत शब्दों ने यथार्थ के निकट होने पर भी मानो जटका दे कर उसके हाथ से वह तिन्के का सहारा छीन लेना चाहा, बलकि यथार्थ के न बढ़ाये चला जाता था, पकड़ंडी के दोनों और रूह के पधों की लहराती हुई हर्याली देखकर उसने मन में कहा, भगवान कहीं गउं से बर्खा कर दें और डाड़ी भी सुभीते से रहे, तो एक गाये जरूर लेगा, देसी गाये तो न दूध दें, न उनके बच बचवे ही किसी काम के हो, बहुत हुआ तो तेली के कोल हुँ में चले, नहीं वह पचाई गाये लेगा, उसकी खूब सेवा करेगा, कुछ नहीं तो चार-पांच सेर दूध होगा, गोबर दूध के लिए तरस-तरस रह जाता है, इस उमिर में न खाया पिया, तो फिर कब ख भा है, सबेरे सबेरे गव के दर्शन हो जाएं, तो क्या कहना, ना जाने कव या साध पूरी होगी, कव वह शूब दिन आएगा, हर एक ग्रिहस्त की भाती होरी के मन में भी गव की लालसा चिरकाल से संचित चले आती थी, यही उसके जीवन का सबसे बड़ा स्वापन, सब पर चाई हुई लालिमा को अपने रजत परताप से तेज परदान करता हुआ उपर चट रहा था, और हवा में गर्मी आने लगी थी, दोनों और खेतों में काम करने वाले किसान उसे देख कर राम राम करते और सम्मान भाव से चीलम पिने का निमंदर देते थे, पर होरी को इतना अवकाश कहां था, उसके अंदर बैठी हुई सम्मान लालसा ऐसा आधर पाकर उसके सुखे मुख पर गर्ब की जलक पैदा कर रही थी, मालिकों से मिलते जुलते रहने ही का तो यह प्रसाद है कि सब उसका आधर करते हैं, नहीं उसे कौन पूछता, पांच बीगे के किसान की भी साथ ही क्या, यह काम आधर नहीं है कि तीन तीन चार चार हल वाले महतों भी उसके सामने सिर जुकाते हैं, अव्वा खेतों के बीच की पकडंडी छोड़कर एक खलेटी में आ गया था, जहां बरसात में पानी भर जाने के कारण तरी रहती थी और जेट में कु में आया कि कुछ देर यहीं बैठ जाए, दिन भर तो लू लपट में मरना ही है, कई किसान इस गड़े का पट्टा लिखवाने को तयार थे, अच्छी रकम देते थे, पर इश्वर भला करे राय साहब का कि उन्होंने साफ कह दिया, यह जमीन जानवरों की चराई के लिए छोड़ दी गई है और किसी दाम पर भी न उठाई जाएगी, कोई स्वार्थी जमिनदार होता तो कहता गाएं जाएं भार में हमें रुपए मिलते हैं, क्यों छोड़े? पर राय सहाब अभी तक पुरानी मर्यादा निभाते आते हैं, जो मालिक प्रजा को ना पाले, वह भी कोई आदमी है? सहसा उसने देखा, भोला अपनी गाएं लिए इसी तरफ चला आ रहा है, भोला इसी गाउं से मिले हुए पुरवे का गौला था और दूध मक्षन का वेवसाय करता था, अच्छा दाम मिल जाने पर कभी कभी किसानों के हाथे गाएं बेच भी देता था होरी का मन उन गाएं को देख कर ललचा गया, अगर भोला वह आगे वाली गाएं उसे दे तो क्या कहना? रूपए आगे पिछे देता रहेगा, वह जानता था घर में रूपए नहीं है, अभी तक लगान नहीं चुकाया जा सका, बीसे सरसाहू का देना भी बाकी है, जिस प नहीं होती, उसने उसे प्रोटसाहित किया, बरसों से जो साध मन को अंदोलित कर रही थी, उसने उसे विचलित कर दिया, भोला के समीब जाकर बोला, राम राम भोला भाई, कहो क्या रंग धंग है, सुना आपकी मेले से नई गाएं लाए हो, भोला ने रुखाई से कैसे हो, होरी ने आगे वाली गाय के पुठे पर हाथ रख कर कहा, दुधार तो मालूम होती है, कितने मेली, भोला ने शान जमाई, अबगी बाजार तेज रहा महतो, इसके असी रुपए देने पड़े, तीस-तीस रुपए तो दोनो कलोरों के दिये, तीस पर गाहक रुप पर नसा चढ़ने लगा, बोला, राय साहब इसके सौ रुपए देते थे, दोनो कलोरों के पचास-पचास रुपए, लेकिन हमने न दिये, भगवान ने चाहा तो सौ रुपए इसी बयान में पीट लूँगा, इसमें क्या संदे है भाई, माली क्या खाके लेंगे, नजरा है तुम्हारा जीवन की गवों की इतनी सेवा करते हो, हमें तो गाय का गोवर भी मैं असर नहीं, गिरस्त के घर में एक गाय भी नहो तो कितनी लज्जा की बात है, साल के साल बीच जाते हैं, गोरस के दरसन नहीं होते, घर वाली बार-बार कहती है, भुला भाया से क्यों ही कहते, मैं कह देता हूँ, कभी मिलेंगे तो कहूंगा, तुम्हारे सुभाव से बड़ी परसन रहती है, कहती है, ऐसा मरद ही नहीं देखा, कि जब बात करेंगे, नीची आखें करके, कभी सीर नहीं उठाते, भोला पर जो नशा चड़ रहा था, उसे इस भरपूर प्या वाले ने और गहरा कर दिया, बोला, आदमी वही है जो दूसरों की बहु बेटी को अपनी बहु बेटी समझे, जो दुष्ट किसी महरिया की और ताके, उसे गोली मार देना चाहिए, यह तुमने लाक रुपए की बात कह दी भाई, बस सज्जन वही जो दूसरों की जिस तरह मर्द के मर जाने से औरत अनाथ हो जाती है, उसी तरह औरत के मर जाने से मर्द के हाथ पाउँ टूट जाते हैं, मेरा तो घर उजड़ गया महतो, कोई एक लोटा पानी देने वाला भी नहीं, गतवर्स भोला की स्त्री लू लग जाने से मर गई थी, यह होरी जान सजग हो गई, पुरानी मसल जूटी थोड़ी है, बिन घर नी घर भूत का डेरा, कहीं सगाई क्यों नहीं ठीक कर लेते, ताक में हूँ महतो, पर कोई जल्दी फस्ता नहीं, सौपचास खरच करने को भी तयार हूँ, जैसी भगवान की इच्छा, अब मैं भी फिकर में रह जाता है, लेकिन किस काम का, मेरे ससुराल में एक महरिया है, तीन-चार साल हुए उसका आदमी उसे छोड़ कर कलकत्ते चला गया, बेचारी पिसाई करके गुजारा कर रही है, बाल बच्चा भी कोई नहीं, देखने सुनने में अच्छी है, बस लच्छमी समझ लो, भोला क सिकड़ा हुआ चेहरा जैसे चिखना गया, आशा में कितनी सुधा है, बोला, अब तो तुम्हारा ही आसरा है महतो, छुटी हो तो चलो एक दिन देखाएं, मैं ठीक ठाक करके तब तुमसे कहूंगा, बहुत उताबली करने से भी काम बिगड़ जाता है, जब तुम्हारी यह नहीं है कि मित्रों का गला दबाएं, जैसे इतने दिन बीते हैं, वैसे और भी बीत जाएंगे, तुम तो ऐसी बाते करते हो होरी जैसे हम तुम दो हैं, तुम गाय ले जाओ, दाम जो चाहे देना, जैसे मेरे घर में रही, वैसे तुम्हारे घर रही, असी रुपए मे ली थी, तुम असी रुपए ही देना, जाओ, लेकिन मेरे पास नगत नहीं है दादा, समझ लो, तो तुमसे नगत मांगता कौन है भाई, होरी की छाती गज भर की हो गई, असी रुपए में गाय मांगी न थी, ऐसा अच्छा डील डॉल, दोनो जून में छह साथ सेर इसका तो एक एक बाचा सौसो का होगा, दौार पर बंदेगी तो दौार की शोभा बढ़ जाएगी, उसे अभी कोई चार सो रुपए देने थे, लेकिन उधार को वह एक तरह से मुफ्त समझता था, कहीं भूला की सगाई ठीक हो गई, तो साल दो साल तो वह बोलेगा भी नहीं, सगाई न भी हुई, तो होरी का क्या बिगड़ता है, यही तो होगा, भूला बार बार तगादा करने आएगा, बिगड़ेगा, गालियां देगा, लेकिन होरी को इसकी ज़्यादा शर्म न थी, इस वेभार का वह आदी था, क्रिशक के जीवन का तो यह प्रसाद है भूला के साथ वह चल कर रहा था और वह ब्यापार उसकी मरियादा के अनुकूल था, अब भी लेन देन में उसके लिए लिखा पढ़ी होने और ना होने में कोई अंतर न था, सुखे बुड़े की विपदाएं उसके मन को भीरू बनाये रहती थी, इश्वर का रौदर पढ़े रहने पर भी महाजन के सामने कस्मे खा जाता था कि एक पाई भी नहीं है, सन को कुछ गिला कर देना और रूई में कुछ बिनौले भर देना उसकी नीती में जायज था, और यहां तो केबल स्वार्थ न था, थोड़ा सा मनुरंजन भी था, बुड़ों का असपद वस्तु है और ऐसे बुड़ों से अगर कुछ एट भी लिया जाए तो कोई दोस्पाप नहीं, भोला ने गाय की पगहिया हूरी के हाथ में देते हुए कहा, ले जाओ महतो, तुम भी याद करोगे, बियाते ही छा से इर्दूध ले लेना, चलो मैं तुम्हारे घर तक पहुचा दो, साइट तुम्हें अंजान समझ का रास्ते में कुछ दिख करे, अब तुमसे सच कहता हूँ, मालिक 90 रुपए देते थे, पर उनके यहाँ गवों की क्या कदर, मुझसे लेकर किसी हाकिम हुकाम को दे देते, हाकिमों को गव की सेवा से मतलब, वह तो खू देती, रखते, फिर किसी के हाथ बेच देते, किसके पल्ले पढ़ती कौन जाने, रुपिया ही सब कुछ नहीं है भाईया, कुछ अपना धरम भी तो है, तुम्हारे घर आराम से रहेगी तो यह न होगा, कि तुम आप खा कर सो रहो और गव भूखी खड़ी रहे, उसकी से करोगे, चुमकारोगे, गव हमें असिरवात देगी, तुमसे क्या कहूं भाईया, घर में चंगुल भर भूसा नहीं रहा, रुपैसा बाजार में निकल गए, सोचा था महाजन से कुछ लेकर भूसा ले लेंगे, लेकिन महाजन का पहला ही नहीं चुका, उसने इनकार कर द इतने जानवरों को क्या खिलाएं, यह चिंता मारे डालती है, चुटकी चुटकी भर खिलाऊं, तो मन भर रोज का खरच है, भगवान ही पार लगाएं तो लगे, होरी ने सहान भूति के स्वर में कहा, तुमने हमसे पहले क्यों नहीं कहा, हमने एक गाड़ी भूसा बेच भोला ने माथा ठोक कर कहा, इसलिए नहीं कहा भया कि सबसे अपना दुख क्यों रोओ, बारता कोई नहीं हसते सब हैं, जो गाएं सुख गई हैं उनका गम नहीं, पत्ती सत्ती खिला कर जिला लूँगा, लेकिन अब यह तो राती बीना नहीं रह सकती, हो सके तो दस बीस भूसे के लिए दे दो, किसान पक्का स्वार्थी होता है, इसमें संदेह नहीं, उसकी गाठ से रिश्वत के पैसे बड़ी मुश्किल से निकलते हैं, भावताओ में भी वह चौकस होता है, ब्याज की एक एक पाई छुडाने के लिए वह महाजन की घंटों चिरोरी करता है जब तक पक्का विश्वास न हो जाए, वह किसी के फुसलाने में नहीं आता, लेकिन उसका संपूर्ण जीवन प्रकृती से अस्थाई सहयोग है, विरिक्षों में फल लगते हैं, उन्हें जनता खाती है, खेती में अनाज होता है, या संसार के काम आता है, गाय के थन में दूद होता है, वह खुद पीने नहीं जाती, दूसरे ही पीते हैं, मेगों से वर्षा होती है, उससे पृत्वित्रिप्त होती है, ऐसी संगती में कुचित स्वार्थ के लिए कहां स्थान? होरी किसान था, और किसी के जलते हुए घर में हाथ सेकना उसने सिखा ही न था, भ कर उठवा लो भूसे के लिए तुम गाय बेचोगे और मैं लूंगा मेरे हाथ न कड़ जाएंगे भोला ने आदर कंड से कहा तुम्हारे बैल भूखे न मरेंगे तुम्हारे पास भी तो ऐसा कौन सा बहुत सा भूसा रखा है नहीं दादा अब की भूसा अच्छा हो गया थ मैंने तुम से नाहग भूसे की चर्चा की तुम न कहते और पीछे से मुझे मालूम होता तो मुझे बड़ा रंज होता कि तुमने मुझे इतना गायर समझ लिया अब सर पढ़ने पर भाई की मदद भाई भी न करे तो काम कैसे चले मुदा यह गाय तो लेते जाओ अभी न नहीं दादा फिर ले लूँगा तो भूसे के दाम दूद में कटवा लेना होली ने दुखित स्वर में कहा दाम कोडी की इसमें कौन बात है दादा मैं एक दो जुन तुम्हारे घर खालू तो तुम मुझे दाम मांगोगे लेकिन तुम्हारे बैल भूखो मरेंगे की नही भगवान कोई न कोई सबील निकालेंगे ही आसार सिर पर है कड़वी बोलूँगा मगर यह गाय तुम्हारी हो गई जिस दिन इच्छा हो आकर ले जाना किसी भाई का निलाम पर चड़ा हुआ बैल लेने में जो पाप है वह इस समय तुम्हारी गाय लेने में है होरी में बाल की खाल निकालने की शक्ति होती तो वह खुशी से गाय लेकर घर की राह लेता भोला जब नकद रुपए नहीं मांगता तो असपश्ट था कि वह भूसे के लिए गाय नहीं बेच रहा है बलकि उसका कुछ और आशा है लेकिन जैसे पत्तों के खड़कने पर होडा कारण ही ठिठक जाता है और मारने पर भी आगे कदम नहीं उठाता वह दशा होरी की थी संकट की चीज लेना पाप है यह बात जन्म जन्मांतरों से उसकी आत्मा का अंश बन गई थी भोला ने गद गद कंट से कहा तो किसी को भेज दूंभूसे के लिए होरी ने मुझे अब मालूम हुआ कि मैं संसार में अकेला नहीं हूँ मेरा भी कोई ही तू है एक छण के बाद उसने फिर कहा उस बात को भूलना जाना होरी आगे बढ़ा तो उसका चित प्रसन्य था मन में एक विचित रिस फूरती हो रही थी क्या हुआ दस-पांच मन भूसा चला बात ही नहीं उसने पीछे फिर कर देखा कबरी गाय पूँच से मक्षियां उडाती सिरहिलाती मस्तानी मंद गती से जूमती चली जाती थी जैसे बांदियों के बीच में कोई रानी हो कैसा शुभ होगा वह दिन जब यह काम धेनू उसके द्वार पर बंदेगी पहले ही भाग से यस्पस्ट हो गया होगा कि क्यों गोदान उपन्यास का कई भाशाओं में अनुवात किया गया जमीन से जुड़ी हकीकत को दर्पन की तरह आपके सामने में परोस्ती इस कहानी का दूसरा भाग कुछ ही दिनों में प्रस्तूत करेंगे दसूत्रदार पर कहानियों का सलसरा जारी है बने रहने के लिए धन्यवाद